Namskar doston, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे जब 25 वाट का आयरन को हम लाइन में लगा रहे हैं हीट करने के लिए, लेकिन ये हीट हो रहा है लेकिन ओवर हीट हो जा रहा है, यहाँ पे पूरी लाल हो जा रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि ये पूरी लाल हो गया है, यहाँ पे देख सकते हो ये पूरी तरह लाल हो जा रहा है, ओवर हीट हो रहा है। तो सबसे पहले यहाँ से हम बोर्ड में से कट कर देते हैं। दोस्तों ये ओवर हीट क्यों होता है हम इस वीडियो में आपको एक एक पॉइंट समझाकर विस्तार से बताएंगे। उसके बाद इस बोर्ड से हम इस प्लग को पहले निकाल देंगे। निकालने के बाद में इसको हम साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए कुछ देर के लिए। उसके बाद इसमें वोल्ट चेक करना है कि ये कितने वोल्ट इसमें करंट आ रहा है। तो मल्टीमीटर से हम इसको वोल्ट चेक करेंगे। तो मल्टीमीटर को एसी साढ़े सात सौ वोल्ट पर हम इसको सेलेक्ट कर लेंगे और इसको चेक करेंगे कि कितने वोल्ट ये करंट आउटपुट कर रहा है। तो इस दोनों प्रो को दोनों पॉइंट पे इस तरह हम लगाएंगे इस बोर्ड में। तो दोस्तों देख सकते हो कि इस बोर्ड में 240-41 वोल्ट के करीब ये करंट आ रहा है। तो ये 200 से लेकर 250 वोल्ट पर सही से वर्क करता है, लेकिन 240 पर ही ओवर हीट ये हो रहा है। इस बोर्ड में अगर दूसरा आयरन को लगा रहे हैं तो प्रॉपर गर्म हो रहा है, लेकिन इस आयरन को लगा रहा है तो ये ओवर हीट हो जा रहा है। इस आयरन को कैसे रिपेयरिंग करना है तो यहाँ पे आपको तीन स्क्रू देखने को मिल जाएगा। तीन स्क्रू को ओपन कर लेना है। किसी किसी आयरन में स्क्रू नहीं रहता है, डायरेक्ट ओपन हो जाता है, लेकिन जब स्क्रू दिया हुआ है तो इसको हम ओपन कर लेते हैं। उसके बाद तीनों स्क्रू को जब ओपन कर लीजिएगा तो इसको हिस्से से खींचिएगा, और अगर नहीं बाहर निकल रहा है तो थोड़ा सा तार को इस तरह पीछे से जब ढकेलिएगा ना, ये बहुत आसानी से बाहर निकल जाता है। तो इसमें देखिएगा तो आपको ज़्यादा कंपोनेंट इसमें लगा हुआ नहीं मिलेगा। एक रेजिस्टेंस और एक एलईडी इंडिकेटर लगा हुआ है। जब हम लाइन देते हैं तो ये रेजिस्टेंस और इंडिकेटर का काम होता है इसको इंडिकेट कराना। और ये डायोड लगा हुआ है जो डायोड के रास्ते से इस एलिमेंट में करंट पहुंचाता है। तो इसमें दूसरा कुछ कंपोनेंट नहीं है। तो सबसे पहले आपको डायोड चेक कर लेना है, कहीं आपका डायोड जो ये लगाया हुआ है ये डायोड तो शॉर्ट नहीं कर गया है। अगर दोनों तरफ से इसमें बीप की आवाज़ आ रही है तो समझ लीजिए कि ये शॉर्ट है। तो हम मल्टीमीटर से इसको चेक करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों हम मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी मोड पर सेलेक्ट कर लेंगे। कंटिन्यूटी मोड पर मल्टीमीटर को सेलेक्ट कर दिए। उसके बाद इस दोनों प्रो को हम यहाँ पे सटाकर चेक करेंगे। अगर बीप की आवाज़ सुनाई दे रही है तो मल्टीमीटर कंटिन्यूटी मोड पर सेलेक्ट। उसके बाद इस डायोड को चेक करना है। तो डायोड में दो लेग होता है, देख सकते हो एक लेग यहाँ है, एक लेग यहाँ है। तो दोनों लेग पर एक एक प्रो को हम यहाँ से सटाकर चेक करेंगे। अगर बीप की आवाज़ आ रही है तो इस डायोड खराब है। तो यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों कि बीप की आवाज़ आ रही है। अब इस प्रो को हम पलट कर देखेंगे तो इस तरह हम पलट कर चेक करेंगे। देख सकते हो दोस्तों बीप की आवाज़ इसमें आ रही है, लेकिन ये प्लग लाइन में लगा हुआ नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपको हाई वोल्टेज का करंट लग जाएगा।
तो ये डायोड सौ परसेंट खराब है, इसमें जो भी प्रॉब्लम है इस डायोड की प्रॉब्लम है। ये डायोड खराब है तो इस डायोड को चेंज करना होगा। तो इस तरह का डायोड मार्केट में आपको बहुत आसानी से एक रुपया में मिल जाता है। I N चार हजार सात डायोड इसमें लगा हुआ है। तो इस डायोड को आप निकालिएगा और नया वाला डायोड लगा दीजिएगा तो इसका प्रॉब्लम शायद ठीक हो जाएगा। हम आपको चेक करके भी बताएंगे। तो इस डायोड में भी आपको उल्टा और सीधा रहता है। देखिएगा एक तरफ आपको सिल्वर पट्टी मिलेगा और दूसरी तरफ पूरी ब्लैक मिलेगा। ये जो डायोड लगा हुआ है सेम उसी प्रकार लगा हुआ है। एक तरफ यहाँ पे देखिएगा तो सिल्वर पट्टी है और पूरी तरफ ब्लैक है। जिस तरह इसमें कनेक्शन किया हुआ है सेम उसी प्रकार इसमें कनेक्शन आपको कर देना है। तो चलिए यहाँ पे हम इस डायोड को छोड़ाते हैं, उसके बाद नया वाला डायोड को हम इसमें लगाएंगे। तो इस डायोड को सोल्डिंग यहाँ से हम छोड़ा देंगे, देख सकते हो छोड़ा दिए। उसके बाद इसका लेग थोड़ा बड़ा बड़ा है, तो इतना बड़ा आप माप लीजिए, माप कर इस डायोड को इसका लेग को आप कट कर दीजिएगा। और जिस तरह पहले लगा हुआ था जिस साइड से एनोड और कैथोड उसी प्रकार से यहाँ पे सोल्डिंग कर देना है। तो एलिमेंट की ओर वाला लेग में, एलिमेंट की लेग में यहाँ पे ब्लैक पट्टी ओर से लगा हुआ था तो ब्लैक पट्टी ओर से हम यहाँ पे सोल्डिंग कर देंगे। सिंपल सा है दोस्तों। अगर ओवर हीट हो रहा है तो आप इस तरह पहले चेक कर लीजिए, डायोड अक्सर खराब हो जाता है जिसके कारण आयरन ओवर हीट होने लगता है। अब यहाँ पे हम इसको सोल्डिंग चलिए कर लेते हैं। डायोड को हम यहाँ पे सोल्डिंग कर दिए, जो नया वाला डायोड था और पुराना वाला डायोड ये रहा, ये शॉर्ट कर गया था, ये खराब हो गया, इसको फेंक देना है। अब ये सोल्डिंग कर दिए, यहाँ पे देख लीजिए कहीं एक दूसरे में कोई वायर तो टच नहीं है, लेकिन ये आपको देख लेना है। उसके बाद जिस तरह पहले लगा हुआ था सेम तरीका से इसमें आपको लगाना है। इस तरह लगाइएगा, इस वायर से एक हाथ से खींचिएगा तो ये आसानी से इसमें लग जाएगा, लग जाएगा। उसके बाद इसमें जो स्क्रू दिया है वो स्क्रू को आप कस दीजिएगा, यानी टाइट कर दीजिएगा। चलिए यहाँ पे हम फटाफट इस तीनों स्क्रू को टाइट कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो कि तीनों स्क्रू को हम कस दिए। उसके बाद अब चलिए इसको हम लाइन में लगाकर देखते हैं कि ओवर हीट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे हम लाइन में लगा दिए, करीब इसको एक दो मिनट रहने देते हैं। दोस्तों इसको अब हम पाँच मिनट तक गर्म होने दिए। अब ये गर्म हो गया, पहले हम आपको इस पेस्ट में दिखा देते हैं। तो देख सकते हो कि पूरा धुआं निकाल दे रहा है। उसके बाद इसमें कहीं पर भी आपको अब ओवर हीट का नहीं मिल रहा है। देखिएगा ध्यान से, अब लाइन को भी हम बंद कर दिया और आपको ओवर हीट कहीं पर भी दिखाई नहीं देगा। दोस्तों इस प्रकार अगर आपका आयरन ओवर हीट हो रहा है तो उसको ठीक कर सकते हो। चलिए इसमें हम दोबारा अब आपको वोल्टेज चेक करके दिखा दे कि उतना ही वोल्ट है या कम ज़्यादा हुआ है। तो मल्टीमीटर को एसी साढ़े सात सौ वोल्ट पर हम सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ से हम चेक करेंगे। देख सकते हो दोस्तों उतना ही वोल्ट है, दो सौ इकतालीस बयालीस के करीब वोल्ट है। दोस्तों इतना ही वोल्ट पर पहले ये ओवर हीट होता था, लेकिन अभी ये ओवर हीट होना बंद हो गया और प्रॉपर गर्म हो रहा है। दोस्तों ये वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला है, एक लाइक जरूर करके जाइएगा, अपने दोस्तों के पास शेयर जरूर कर दीजिएगा। अगर हमारे चैनल पर आप पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।